नमस्कार दोस्तों, इंडियन मनी डॉट कॉम के यूट्यूब चैनल पे आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपका होस्ट और दोस्त शारदा। आज बात करते हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक पे कि आपको पता होगा कि लास्ट दो महीने से गवर्नमेंट ने जो है बहुत सारे चीज़ें अनाउंस की है। आपको पता होगा जो पेंडेमिक सिचुएशन हो गया, लॉकडाउन वगैरह हो गया, उसमें बहुत सारे इकोनॉमी में भी लॉस आ गए हैं। इसीलिए गवर्नमेंट ने क्या किया, बहुत सारे स्कीम्स लॉन्च किए हैं। तो इसी तरह से आज हम जानेंगे जो गवर्नमेंट ने फिनेंशियल डेडलाइन जो है कहाँ कहाँ पे एक्सटेंशन किया है, इसकी जानकारी मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूं। तो ध्यान से मेरा पूरा वीडियो आपको चेक करना है। अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तुरंत जाइए सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को क्लिक करना मत भूलिएगा ताकि आपको पूरा नोटिफिकेशन मिल सके। और अगर आपने Financial Freedom App को डाउनलोड नहीं किया है तुरंत जाइए डाउनलोड कीजिए। इसके दो वर्जन है, आईओएस और एंड्रॉयड, और इसका जो लिंक है मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे दे के रखा है। तो चलिए दोस्तों आज जानते हैं किस किस जगह पे फिनेंशियल डेडलाइन जो है वो एक्सटेंड किया गया है। तो पहला जो आप देख पा रहे हो मेरे स्क्रीन पे, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ पैन कार्ड और आधार कार्ड का जो लिंकिंग है। आपको पता होगा जो गवर्नमेंट ने अनाउंस किया था कि पैन कार्ड का आधार कार्ड के साथ लिंक होना ज़रूरी है, लेकिन जो एक्सटेंशन टाइम दिया गया था वो है 31 मार्च 2020 तक, बट इसको एक्सटेंड करके अभी गवर्नमेंट ने 30 जून 2020 तक कर दिया है। ये एक अच्छी चीज़ है ताकि आपको एक समय मिल गया है पैन कार्ड और आधार कार्ड को लिंक करने के लिए। लेकिन अगर आप पैन कार्ड और आधार कार्ड को लिंक नहीं करवाते हैं तो आपका पैन कार्ड जो है वो इनवैलिड हो जाएगा। तभी क्या दिक्कत हो जाएगी आपको, जब भी आप इनकम टैक्स फाइलिंग करना चाहते हैं तो आप नहीं कर पाएंगे, तो ये बड़ी दिक्कत हो जाएगी। तो आपको ये ध्यान पे रखना है और तुरंत जाके 30 जून 2020 से पहले इसको करवा लेना है। दूसरा आप देख पा रहे हैं जो टैक्स सेविंग इन्वेस्टमेंट है। आपको पता होगा कि हम लोग जब भी टैक्स फाइलिंग करते थे तो इन्वेस्टमेंट में हमको टैक्स छूट मिलती थी। एक एग्जांपल लेके बोलता हूँ, 80C के तहत जो है आपको 1.5 लाख तक टैक्स छूट मिलती थी, और जो 80D मतलब जो हेल्थ इंश्योरेंस प्रीमियम वगैरह आप भरते थे तो वहाँ पे भी आपको टैक्स छूट मिलती थी। लेकिन इसका जो बेनिफिट है वो कब तक आप उठा पाते थे, 31 मार्च 2020 तक। लेकिन इसको भी बढ़ा के 30 जून 2020 तक गवर्नमेंट ने कर दी है, क्योंकि अभी जो अप्रैल से लेके जून तक जो भी आप इन्वेस्टमेंट वगैरह करेंगे, चाहे वो 80C के तहत हो चाहे वो 80D के तहत हो, इन सब में भी आप इसका टैक्स छूट उठा सकते हो। तो तुरंत जाइए, आपके पास समय है, इस 3 महीने में भी आप जाके कर सकते हैं। अभी देखेंगे जो तीसरा इंपॉर्टेंट चीज़ है जिसमें जो है डेडलाइन जो है वो एक्सटेंड किया गया है। आपको पता होगा कि जब हम आईटीआर फाइल करते थे, जो बिलेटेड आईटीआर मतलब प्रीवियस ईयर का जब आईटीआर फाइल करते थे उसका जो समय है वो 31 मार्च 2020 तक। इसका मतलब जो 2018 और 19 का जो आप आईटीआर फाइल करते थे उसको भी बढ़ा के 31 मार्च 2020 से लेके जून 30 तक कर दिया गया है। इसका मतलब आपके पास जून 30 तक का समय है, आप जो रिवाइज, मान लीजिए अगर आपने कोई गलती वगैरह किया है प्रीवियस ईयर के आईटीआर में या फिर आपने फाइल नहीं किया है, तो तुरंत जाके आप 30 जून तक इसको फाइल करवा सकते हैं। ये एक अच्छी चीज़ चेंज हुई है। अब चौथा इंपॉर्टेंट चीज़ है वो है form 16। अभी आप पूछेगा भैया ये form 16 kya hai, तो दोस्तों जानते हैं form 16 kya hai. आपको पता होगा एम्प्लॉयर होता है और एम्प्लॉय होता है। तो एम्प्लॉयर क्या करता है, जहाँ पे आप जॉब करते हो वो साल भर में आपको एक form 16 जैसे फॉर्म में आपको डिटेल्स देता है, जिसमें आपको पता चलता है कि आपने कितना इनकम किया है साल भर में और आपका कितना टैक्स इसमें डिडक्ट हुआ है। तो उसको बोला जाता है tax deducted at source, TDS। तो ये ध्यान पे रखना है। तो इसका जो समय था वो क्या हुआ था, 31 मार्च 2020 तक था। तो एम्प्लॉयर को अनिवार्य था कि बस अगर आपको form 16 देना है वो 31 मार्च 2020 के अंदर देना है, लेकिन इसको भी बढ़ा के अभी क्या कर दिया है, 30 जून 2020 तक कर दिया है। तो अभी एम्प्लॉयर को एक बेनिफिट मिल गया है कि 3 महीने तक आपको समय मिल जाएगा एम्प्लॉयर को ये form 16 देने के लिए। अभी पांचवा चीज़ देखिए दोस्तों, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। आपको पता होगा स्मॉल सेविंग स्कीम मतलब क्या है, जैसे आपका पब्लिक प्रोविडेंट फंड हो गया, सुकन्या समृद्धि योजना हो गया, या फिर रिकरिंग डिपॉजिट हो गया। तो ये सारे जो चीज़ें हैं इसमें आप जब इन्वेस्ट करते थे, अगर आप एक साल में अगर आप पैसा नहीं भरते थे तो आपको क्या लग जाता था, पेनल्टी लग जाता था, दिक्कत बड़ी आ जाती थी आपको। तो इसका भी जो स्कीम का जो डेडलाइन है उसको भी बढ़ा के 30 जून 2020 तक कर दिया है। तो अभी आपके पास 30 जून 2020 तक का समय है, जिसमें आप जो आपका पेमेंट, अगर मान लीजिए कोरोना के चक्कर में या लॉकडाउन के चक्कर में आपने पैसा नहीं भरा है तो आप इसका लाभ उठा सकते हो, आपको टाइमलाइन मिल जाएगा और इसमें पेनल्टी भी नहीं पड़ेगी। तो ये एक अच्छी खासी जो है गवर्नमेंट ने मेजर्स लिया है, अनाउंसमेंट किया है, जिसका फ़ायदा आप तुरंत जाके उठा सकते हो। अभी छठा चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। मान लीजिए अगर पब्लिक प्रोविडेंट फंड या फिर आपका सुकन्या समृद्धि योजना पे आपका जो मैच्योरिटी है वो 31 मार्च 2020 तक पड़ रही है, लेकिन कोरोना के चक्कर में भाई आप नहीं जा पाए इसको एक्सटेंशन कराने के लिए, तो इसका भी फायदा आप उठा सकते हो। कैसे? जो इसका डेडलाइन है वो भी बढ़ा के 30 जून 2020 तक कर दिया गया है। तो दोस्तों अगर आप सोच रहे हो कि मेरे को ये एक्सटेंशन करना था लेकिन आप नहीं कर पाए ये लॉकडाउन के चक्कर में, तो इसका भी फ़ायदा आप उठा सकते हो। और इसका जो समय है 30 जून तक हो गया है, तो अभी आप जाके 30 जून के अंदर इसका जो एक्सटेंशन है आप इमीडिएटली जाके करा सकते हो। अभी हम जानेंगे फॉर्म 15G और 15H के बारे में। इसका जो समय है उसको भी बढ़ा के एक्सटेंशन किया गया है। तो क्या होता है भाई फॉर्म 15G और 15H, ये जानना बहुत ज़रूरी है। मान लीजिए आपने कहीं पे इन्वेस्टमेंट वगैरह किया और अगर आपका जो इनकम है वहाँ से अगर आपके इनकम टैक्स ब्रैकेट में नहीं फॉल हो रहा है, मतलब आपको टैक्स देना नहीं पड़ रहा है और आपको इन, उनको इन्फॉर्म करना रहता है कि बॉस कि मेरा जो इनकम है वहाँ से वो टैक्स ब्रैकेट के अंदर नहीं आता है, वो नील ब्रैकेट के अंदर आता है, तो तभी आपको 15G या 15H, 15G जो है वो बिलो 60 इयर्स वाले को देना पड़ता है। और 15H जो है, मान लीजिए आपका उम्र 60 इयर्स के अबोव है तो ऑटोमेटिकली आपको 15H फॉर्म सबमिट करना पड़ता है। और आप ये इन्फॉर्म करते हो गवर्नमेंट को कि भैया वहाँ से मेरे को टैक्स डिडक्ट नहीं चाहिए, मैं ऑटोमेटिकली जो मेरा इनकम है वो टैक्स ब्रैकेट के अंदर नहीं आता है। तो इसका भी जो समय है उसको बढ़ा के जून 30 तक कर दिया गया है। तो अभी आप क्या कर सकते हो, फर्स्ट वीक ऑफ जुलाई के अंदर आपका 15G और 15H जो फॉर्म है उसको सबमिट कर सकते हो। तो दोस्तों ये जो सात चीज़ मैंने आज बताया है आपको, इसका जो फाइनेंशियल डेडलाइंस है, जो टाइम है, जो समय है, उसको बढ़ा के 30 जून 2020 तक कर दिया गया है। तो तुरंत जाइए, इसका लाभ उठाइए, क्योंकि गवर्नमेंट ने जो ये कोरोना वायरस लॉकडाउन के चक्कर में जो आपको दिक्कत परेशानी हुई है, उसके चक्कर में ये जो डेडलाइंस है ये बढ़ा के आपकी सहायता किया है। तो तुरंत जाइए, इसका लाभ उठाइए। और अगर आपने Financial Freedom App को अभी तक डाउनलोड नहीं किया है, तुरंत जाइए डाउनलोड कीजिए। मैंने जैसे बताया था इसमें 28 तरह के कोर्स है दोस्तों, इसको तुरंत जाइए क्योंकि घर में बैठे आप इसका लाभ उठा सकते हो। Mutual fund course, stock market course, income बढ़ानी उसका कोर्स, बिजनेस करना है उसका कोर्स, लोन लेना है किस तरीके से लोन लेना है, कैसे एलिजिबिलिटी बढ़ानी होती है, कि कहाँ से लोन लेना है, कितना इंटरेस्ट पे लोन लेना है, ये सारी जो जानकारी है आपको एक जगह पे मिल रही है। और दोस्तों याद रखिएगा, जैसे मैंने बताया था फाइनेंशियल फ्रीडम कोच मिलेंगे आपको, dedicated step by step guide करने वाले, जो आपके साथ चलेंगे, आपको हर राह पे आपको गाइड करेंगे। तुरंत जाइए डाउनलोड कीजिए, अभी भी डाउनलोड नहीं किया है क्या, तुरंत जाइए डाउनलोड कीजिए, इसका फ़ायदा उठाइए। मैं और भी वीडियो ऐसे तरह बनाने वाला हूँ, मेरे लाइक्स कमेंट शेयर कीजिए मेरे वीडियोस को, ताकि मैं और वीडियो इसको बेहतर बना सकूँ। धन्यवाद।